नमस्क्राइब दोस्तों मैं हूँ आपके साथ तमन्ना और आप दिपने हमारा चैनल UK Credit दोस्तों मैं जानती हूँ कि आज कोई भी महिला ऐसी नहीं होगी जो अपने सपनों को पंक नहीं देना चाहती जो ये नहीं चाहती कि वो अपने परिवार की मदद करें चाहे वो मदद शारिदिक तौर पर हो या आर्थिक तौर पर हो और मैं ये भी जानती हूँ कि हमारे इस समाज में अब इतना सब कुछ बदल गया है कि अब जो समाज को male dominating समाज कहा जाता था यानि कि पुरुषवादी समाज कहा जाता था वहाँ पर पुरुष भी अब चाहते हैं कि उनके घर की महिलाएं जो हैं वो कामकाज करकर उनका हाथ बटाएं और मैं सभी महिलाओं की तरफ से उन पुर्षों को भी शुक्रिया करूँगी कि आप अपने घर की महिलाओं को सपोर्ट कर रहे हैं और उनके सपनों को साकार करने में आप उनकी मदद कर रहे हैं क्योंकि सरकार त्वारा कई ऐसी योजनाएं चलाई गई हैं महिलाओं के आपा सपोर्ट उनके साथ होगा तो आज हम जिस योजना की बात कर रहे हैं वो है महिला समरिधी योजना अब हालात जो होते हैं ना हालात बहुत कुछ चीजें बदल कर रख देते हैं हालात कई वार ऐसे बन जाते हैं कि आपका सपना पूरा होने पर होता है लेकिन फिर बड़ा हालात माइने रखता है वो है फाइनेंस यानि की पैसा और पैसे की बदौलत ही आप बिजनस को चमका सकते हैं और पैसे की बदौलत ही आपका बिजनस ठप हो सकता है और आपको खाम्याजा भूगदना पड़ सकता है तो महिला समरिधी योजना तमाम उन महिलाओं के लिए हैं जो पिछडे वरकी हैं जो जिनके पास इतना पैसा नहीं है कि वो अपना कारूबार शुरू कर सकें गरीब परिवार से संबंदिर रखते हैं और पैसों की कमी के कारण वो अपने बिजनस को एक स्टार्ट नहीं दे पारी हैं ये एक तरह की कहा जाए तो माइक्र तो फाइनेंस योजना है जिसके तहद आप इस योजना का लाब उठा सकती है और मैं तो कहती हूं कि प्रतेक महिला को इसका लाब उठाना चाहिए तो चलिए आपको इस योजना के बारे में डीटेल बता दे हैं और सुएम सहायता समू के माध्यम से भी ले सकती हैं स्वे अपनी इच्छा से स्वेम सहायता समूहों का गठन किया तांकि वो अपने सदस्यों के common funds की बचत कर सके और इस समूह में चानल पार्टनर्स की एक बड़ी भूमिका होती है चैनल पार्टनर्स जो कि अपने क्षित्र के अधिकारियों के माध्यम से एक महत्वपून भूमिका निभाते हैं वो स्वेम सहायता समूह बनाने में टागेट किये गए पिछड़े और आर्थिक रूप से कमजोर वर्क के लोगों को प्रोस्त साहिद करते हैं इस योजना के तहट पाइनेशियल हेल्प भी खड़ते हैं तो चलोए इस योजना के तहट मैकसिमम साथ हजार उपय तक का लोन ले सकती हैं मही लाएं और इस योज़ना के थाएट एप्लिकेंट्स को अवेदकों को दिये जाने वाला लोन राज्य चैनलाइजिंग एजिंसिस, शेत्रग्रामिन बैंक और राश्ट्रकृत बैंक से लिया जा सकता है लिकिन इसमें एक और महत्वपूर बात है आपके द्वारा अप्लाइ किया गया लोन 95 प्रतीशत मनजूर होगा बाकी का 5 प्रतीशत राज्य चैनलाइजिंग एजिंसिस के द्वारा फंड किया जाएगा इसके साथ ही जो लोन आपको मिलेगा उस लोन की राश्य आपको 4 महीने के अंदर यूज में लाने होगी खास बात यह है कि लोन चुकाने के लिए आपको 6 महीने की निशेद अवधी के साथ ही 4 साल तक कास समय दिया जाता है जिसमें हर 3 महीने की किष्टों में आप इस राश्य को चुका सकते हैं और ये जो टाइम है लोन चुकाने का वो उस दिन से शुरू हो जाता है जिस दिन आपके बैंक खाते में लोन के रुपए आ जाएंगे अब बात करते हैं कि इस योचना के तहट लोन भी ले लिया अवेदन फॉर्म कैसे भरना है ये भी पता चल गया लेकिन इस लोन को जब चुकाना है तो बयाज की दरें क्या होंगी तो चलिए उस पर निगाडाब है राश्ट्रे पिछड़ा वर्ग वित और विकास निगम यानी NBC, FDC से जो लोन मिलता है उस पर बयाज दर एक प्रतिशत है जबकि राश्ट्रे चैनलाइजिंग इजएंसी से जो लोन राशी मिलेगी उस पर प्रभावित बयाज दर चार प्रतिशत है अब सबसे बड़ा सवाल कि इस योजना के तहट कौन सी महिलाएं आवेदन दे सकती है इस योजना में ऐसी महिलाएं जो कि केंदर और राज्ज सरकार द्वारा समय समय पर अधिसूचित पिछड़ी जातियों से समंध रखती है और गरीबी रेखा के दोगुना नीचे रहती हैं वो इस योजना का लाब लेने के लिए पात रहें साथ ही वो महिलाएं जिनकी सालाना पारिवारिक आय तीन लाक रुपे से भी कम है उन्हें भी इस योजना में आवेदन करने की अनुमती है इसका लाब नहीं उठा सकती अब लोन लेने के लिए documents कौन कौन से provide के जाएंगे देखिए इस योजना में आवेदन करने के लिए आपको अपनी पहचांस का रूप वोटर आईडी कार्ड आधार कार्ड और निवास के प्रमाण के लिए राशन कार्ड आधी की photocopy form में लग सिता का प्रमाण देने के लिए membership का ID कार्ड भी दिखाना होगा साधी आई प्रमाण पत्र आयू प्रमाण पत्र जाती प्रमाण पत्र बैंक खाते की जानकारी और passport आकार की photo भी आपको देनी होगी अब सबसे important सवाल की महिलाएं इस योचना के लिए आवेदन कैसे करेगा इस योचना में अप्लाई करने के लिए आपको सबसे पहले राजू channelizing agencies यानि SCA के office जाना होगा वहां से आपको महिला समरिद्दी योचना के लिए application form मिलेगा इस form में आप से अपने उद्यम और आपकी स्वयम की कुछ जानकारी पूछी जाएगी वो सभी जानकारी आप उसमें भरें इसके अलावा आप उसमें से प्रशिक्षन, आवेशक्ताओं और रोजगार का चेहन कर उसके बारे में लिखें ये सब हो जाने के बाद आप सभी documents जो अभी आपको हमारी वीडियो में बताएं गए हैं उनकी photocopy को form के साथ attach करें और उस form को उसी राज्य चैनलाइजिंग एजनसी के office में जमा कराएं यहाँ पर आपका काम खत्म होता है अब इसके बाद जो भी सम्मंदित अधिकारी है वो आपके forms और आपके documents को चेक करेगा और उसके बाद राज्य चैनलाइजिंग एजनसी जो हैं वो इसको approve करेंगे और इसके बाद बस आपको loan मिल गया और आप अपना business शुरू कर सकते हैं तो मेरा वही सवाल है कि आप जरूर बताइएगा कि आपको हमारी ये series आपको हमारा ये video कैसा लगा अगर आपको पसंद आ रहा है तो आप like कीजिए और किसी भी तरह के आपको जानकारी चाहिए तो आप हमें comment box पर लिखिए bell icon का button दबाईए तांकि हमारा notification जो है आप तक पहुंचे और हाथ channel subscribe करना बिल्कुल मत भूलेगा और दोस्तों ये जो series है महिलाओं को लेकर ये मेरे बहुत करीब है क्योंकि मैं चाहती हूँ कि तमाम महिलाएं जो हैं वो आगे आएं अपना कुछ व्यावसाय शुरू करे और किसी का भी जो भी सपना है वो अगर संपून तोर पर पूरा नहीं हो सकता है कि किसी कारणवर्श लेकिन एक छोटी सी कोशिश तो करके देखें क्योंकि हम भी एक कोशिश कर रहे हैं आप तक पहुंचने की और जितनी भी schemes हैं जितनी भी सरकार द्वारा योजनाई चल व्यापार का